मैं से मैं को लड़ना पड़ता है, जब मैं का भाव भर जाता है, भैता नहीं घमंड किसी मैं का, उस मैं को समझाना पड़ता है मस्काल दोस्तों, मैं मनाक्षि अओजा आपका स्वागत करती हूं रजवाते मैंफिल में दोस्तों, कोई भी एहम अज्ञानता और गलत ग्यान के कारण पैदा होता है अपने एहम से लड़ने का मतलब होता है कि उसके कारणों को पहचान कर उनके खिलाफ संगर्ष करें मेरा ये एहम जो मुझ में रमसा गया है, परत दर परत जो मुझ में जमसा गया है मुझ पर भी अब ये अधिकार जमाने लगा है, इस दुनिया को नजरों से मेरी गिराने लगा है कौन अच्छा है, कौन बुरा है, क्या सही है, क्या गलत है, कौन अपना है, कौन पराया है, ये सब तै करने वाला आखर ये एहम होता कौन है इस एहम से अलग एक और शक्षियत है मेरी, इस एहम को बस अब यही सच बतलाना है हाँ इस एहम को जानने में इस एहम को पहचानने में कुछ देर जरूर हुई पर होसला अभी भी बाकी है एक नई कुडान अभी भी बाकी है मैं अब तलक हारी नहीं हूँ अब अपने ही इस एहम के खिलाफ एक नई जंग है मेरी इसकी पर्तों को हटाना है अब जिद है मेरी फक्त लगेगा जरूर पर एक दिन जीत जाऊंगी आज जो सर चड़कर बैठा है इसी एहम को पैरों पर लाऊंगी